दोस्तों, dhokla सभी पसंद करते हैं, छोटे हों या बड़े, लेकिन इसका टेस्ट तब बढ़ जाता है जब आप खुद से घर पे dhokla तैयार करते हैं। आज हम बनाएँगे हरी मटर और सूजी का dhokla. उसके लिए एक कटोरी आपको हरी मटर लेनी है, तीन चार Hari mirch, थोड़े से अदरक के टुकड़े और धनिया पत्ती के साथ बारीक पेस्ट तैयार कर लें। एक कटोरी सूजी ले लेनी है, एक कटोरी dahi, बहुत खट्टी dahi नहीं लें, एक कटोरी पानी के साथ सूजी को फेंट लें ताकि उसमें गांठें ना रहें। फिर हमने जो हरी मटर का पेस्ट तैयार किया है हम उसे डाल देंगे इसमें और एक कटोरी के लगभग हम पानी और ऐड करेंगे, यानी कि हमने दो कटोरी पानी इसमें डाला है क्योंकि सूजी पानी सोखता है, इसलिए सब चीज़ों को डाल के अच्छे से फेंट लें और 20 से 25 मिनट के लिए इसे ढक के रख देना है। 20 से 25 मिनट में सूजी जितना पानी सोखना होगा सोख लेगा। उसके बाद आपको खोलना है, इसे चलाना है। अगर आपको ये गाढ़ा लगता है थोड़ा पानी और ऐड कर लें। आधा चम्मच चीनी और आधा चम्मच नमक। नमक आप टेस्ट के अनुसार डाल लें। चीनी हम इसलिए डालते हैं थोड़ा टेस्ट का बैलेंस बना रहता है। एक पैकेट इनो डालना है, फूड साल्ट। इनो नहीं है तो घर में जो खाने वाला सोडा होता है आप एक चम्मच उसको डालें, अच्छे से फेंट लें। जिसमें हमें dhokla तैयार करना है उसमें आप ऑयल ग्रीस कर लें, सारे पेस्ट को डाल के और ऊपर से हल्का सा लाल मिर्च पाउडर डाल लें और पानी को पहले से गर्म रखें कढ़ाई में। पानी अच्छे से उबलने लगे उसमें स्टैंड रख के आप भाप में कम से कम 20 से 25 मिनट तक पकाएँ। आप चाकू की सहायता से चेक कर लें, हो गया है तो ठंडी हो जाने पर आप इसे कट कर लें। इसके बाद इसके लिए तड़का तैयार करेंगे। तड़का के लिए हम जो है एक से दो चम्मच ऑयल डालेंगे कढ़ाई में और एक चम्मच राई और हरी मिर्च कटी हुई डाल देंगे, करी पत्ता एक चम्मच के लगभग हम सफ़ेद तिल डालेंगे और सभी को अच्छे से फ्राई करके पूरे ढोकले के ऊपर हम फैला लेंगे। आपका dhokla तैयार है, एकदम ग्रीन कलर आया है, कलर भी बहुत अच्छा आया है और खाने में भी टेस्ट इसका बहुत अच्छा है और बहुत ही स्पंजी बन के तैयार हुआ है। आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मैं फिर आऊँगी एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।